गुड बर्निंग स्टुडेंट्स आज अपने टेंथ क्लास का टोपिक है देनिक जीवन में रसायन Chemistry in Everyday Life First of all, Acid की Definition, Property और Examples अमल वे पदार्थ हैं जो जल में गुलकर H प्लस Hydrogen Ion देते हैं उन्हें अमल कहते हैं ये जो Definition है वो आरिनियस संकल्पना की अनुसार दी गई है Next इसमें आता है अमल की गुण First है ये स्वाद में खटे होते हैं Second है ये नीले लिटमस पत्र को लाल कर देते हैं यानि Acid Blue 2 Red इनको जल में गुलने पर ये H प्लस आइन Hydrogen Ion देते हैं Fourth है ये दातों के साथ में क्रिया करके Hydrogen Gas रिमू करते हैं इनके एक्जामपल है Hydro-Cloric अमल, Sulfuric अमल, Acetosophore, Nitric अमल, HNO3 और Acetic अमल, CS3, COOH उपर वाले तीनु Acid परबल हैं और नीचे वाला ये है दुरबल अमल परबल अमल वे अमल होते हैं जो जल में गोनने पर पूंट आइनित हो जाते हैं जो पूंट आइनित नहीं होते हैं वो कलाते हैं दुरबल अमल या Weak Acid सेकंड इसमें आता शार की परिभासा गुण वे उधारन वे पदार्थ जो जल में गुल कर Hydroxy Line यानि OH आइन देते हैं उन्हें शार कहते हैं According to Ironius Definition शार के गुण ये स्वाद में कडवे होते हैं ये लाल लिटमस पत्र को नीला कर देते हैं यानि Acid के Just Opposite बेस में होता है इनको जल में गोलने पर ये OH माइनस आइन यानि हाइड्रोक्सिल आइन देते हैं ये अमलू के साथ में क्रिया करके सोल्ट बनाते हैं इनके एक्जाम्पल हैं Sodium Hydroxide NaOH, Potassium Hydroxide KOH Potassium Hydroxide को कास्टिक पोटास भी बोला जाता है और Sodium Hydroxide को कास्टिक सोडा भी कहा जाता है Magnesium Hydroxide Mg OH जिस परकार परबला मुझा होता है ठीक उसी परकार परबल शार और दुर्बल शार भी होता है उपर वाले दोनु जो बेस इसमें दे रखे हैं ये दोनु परबल होते हैं और नीचे वाला दुर्बल है थर्ड इसमें आता है सूचक किसे कहते हैं इंडिकेटर एक्जामपल दीजिए वेपदार्थ जो एसिड और बेस यानि अमल और शार की जांच के लिए काम में लिये जाते हैं उन्हें सूचक कहते हैं सूचक में मूलता है तू टाइप्स के हैं प्राकर्तिक यानि नेचुरल इंडिकेटर और सेकिंड इसमें आता है संथेताइज इंडिकेटर नेचुरल इंडिकेटर आता है उसमें एक्जामपल है हल्दी और लिटमस और संथेताइज सूचक में है मिथाइल ओरेंज और फ थेंक यू